नमस्कार दोस्तों, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के इस नए लेक्चर सीरीज पर आप लोगों को फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम 1786 से लेकर के 1793 का जो समय काल है इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स के लंबे समय काल बाद लॉर्ड कॉर्नवालिस को गवर्नर जनरल के तौर पे नियुक्त किया गया। तो अभी तक जितने भी गवर्नर जनरल आ रहे थे सब कंपनी के सीनियर ऑफिशियल थे। तो आप देखिए रॉबर्ट क्लाइव हो या फिर वारेन हेस्टिंग्स, सबने कंपनी के अंदर क्लार्क के तौर पे शुरुआत किया था, बाद में इनको प्रमोट किया गया था गवर्नर जनरल के तौर पे। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस पहला गवर्नर जनरल था जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिशियल नहीं थे। इनको नियुक्त किया गया किंग और पार्लियामेंट के द्वारा, क्योंकि पिट्स इंडिया एक्ट के बाद से कंपनी के ऊपर किंग का थोड़ा बहुत पावर आ गया था, ठीक है। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस का समयकाल था 1786 से लेकर के 1793 तक। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस एक ऊंचा एरिस्टोक्रेट फैमिली से बिलोंग करते थे। तो अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के time Lord Cornwallis British army को लीड कर रहे थे और इनके द्वारा सरेंडर किया गया था 1781 पर यॉर्क टाउन पर, ठीक है। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा बहुत सारा रिफॉर्म किया जाता है। तो पहला जो रिफॉर्म है यहाँ पे रेवेन्यू रिफॉर्म। रेवेन्यू रिफॉर्म के अंदर था यहाँ पे परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल, ठीक है। तो ये इतरदारी सिस्टम का पहला जो सिस्टम है ये है परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल। इसके बाद है यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म। एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म के लिए इनको कहा जाता है father of civil services in India. इसके बाद है यहाँ पे जुडिशियल रिफॉर्म। जुडिशियल रिफॉर्म को कहा जाता है कॉर्नवालिस कोड। फिर है यहाँ पे पुलिस रिफॉर्म, ठीक है। तो रेवेन्यू रिफॉर्म के बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे। आज हम देखेंगे एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म, जुडिशियल रिफॉर्म और पुलिस रिफॉर्म के बारे में। पहला देखिए एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म। तो अभी तक उच्च पद में जितने भी ऑफिशियल नियुक्त किया जाता था सब यहाँ पे इलेक्टेड था, कोई भी यहाँ पे सिलेक्टेड नहीं था, मतलब कि मेरिट के बेसिस पे सिविल सर्विसेज में अपॉइंट नहीं किया जाता था। तो इन्होंने आके क्या किया, इन्होंने आके जो सिविल सर्विसेज में मेरिटोक्रेसी चालू किया, ठीक है। अभी मेरिट के बेसिस पे जितने भी अपॉइंटमेंट है सब किया जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए रेगुलेटिंग एक्ट में क्या कहा गया था। रेगुलेटिंग एक्ट में कहा गया था जो प्राइवेट ट्रेड है इसको बंद करने के लिए, ठीक है। फिर भी उन्होंने देखा जो प्राइवेट ट्रेड है ये चोरी छुपे चल रहा था, इसलिए उन्होंने कंपनी के जितने भी हायर ऑफिशियल थे सबका सैलरी यहाँ पे इंक्रीज किया। फिर कहा जो प्राइवेट ट्रेड है ये बंद करने के लिए, ठीक है। इसके बाद उन्होंने जो सर्विसेज है इसका यूरोपियनाइजेशन किया, क्योंकि वो इंडियन को ट्रस्ट नहीं करते थे, ठीक है। तो इसलिए उन्होंने जो छोटे से भी छोटा पद या फिर बड़े से भी बड़ा पद सब में यूरोपियन को बैठाया और इंडियन को यहाँ से हटाया गया था, ठीक है। तो सालाना जो 500 पाउंड का जो यहाँ पे पोस्ट था ये सिर्फ रिजर्व था यूरोपियन के लिए। फिर उन्होंने क्या किया, फिर उन्होंने सेपरेशन ऑफ पावर्स किया, मतलब कि यहाँ पे कॉमर्शियल, जुडिशियल और रेवेन्यू इन तीनों विंग्स को इन्होंने सेपरेट किया था। तो ये था रूसो का कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो पहले क्या होता था, पहले कलेक्टर के पास जो जुडिशियल पावर है वो भी था और रेवेन्यू कलेक्शन का पावर था। तो अब उन्होंने क्या किया, अब उन्होंने कलेक्टर के पास से जो जुडिशियल पावर है इसको छीन लिया। फिर कलेक्टर को यहाँ पे कहा गया सिर्फ रेवेन्यू कलेक्शन करने के लिए, ठीक है।
इसके बाद हम चर्चा करेंगे जुडिशियल रिफॉर्म के बारे में। तो जुडिशियल रिफॉर्म को कहा जाता है कॉर्नवालिस कोड, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक डिस्ट्रिक्ट जज को बैठाया। तो डिस्ट्रिक्ट जज के पास मजिस्ट्रियल पावर था और जुडिशियल पावर था। मजिस्ट्रियल पावर का मतलब क्या है, पुलिस को कंट्रोल करने का पावर, ठीक है। और डिस्ट्रिक्ट जज, डिस्ट्रिक्ट जो कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के ऊपर चार हायर कोर्ट था, तो यहाँ पे चार प्रोविंशियल कोर्ट का स्थापना किया गया, कलकत्ता पे, ढाका पे और पटना पे और मुर्शिदाबाद पे, ठीक है। तो ये था डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के हायर लेवल का कोर्ट, ठीक है। तो फिर देखिए, फिर जो फौजदारी जो कोर्ट था, तो फौजदारी कोर्ट मतलब law and order related case का जहां पे सुनवाई होता था उसको कहा जाता था फौजदारी कोर्ट। तो फौजदारी कोर्ट से जितने भी इंडियन जजेस थे सबको इन्होंने निकाल दिया, ठीक है। फिर जो अपील के लिए एक हायर कोर्ट का स्थापना किया कलकत्ता पर, तो एक था यहाँ पे सदर दीवानी अदालत और एक था यहाँ पे सदर निजामत अदालत। सदर, सदर दीवानी अदालत क्या है, सदर दीवानी अदालत पर सिविल्स रिलेटेड जितने भी मामला होता था सबका सुनवाई होता था, ठीक है। और सदर निजामत अदालत क्या है, यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर रिलेटेड जो भी मामला होगा सबका सुनवाई होता था सदर निजामत अदालत पर, ठीक है। और इंडियन से रिलेटेड जो भी मामला होगा उसके लिए जो ऑप्टिमम डिसीजन है ये लेने का अधिकार था गवर्नर जनरल और काउंसिल के पास, ठीक है। फिर उन्होंने क्या किया, फिर उन्होंने हिंदू और मुस्लिम जो लॉ है इन दोनों को सेपरेट किया, मतलब कि हिंदू को अपने कानून के हिसाब से सजा दिया जाता था और मुस्लिम को अपने कानून के हिसाब से यहाँ पे सजा दिलवाया जाता था, ठीक है। तो हिंदू लॉ और फिलोसॉफी अध्ययन करने के लिए इस जो लॉर्ड कॉर्नवालिस के टाइम जोनाथन डनकन ने संस्कृत कॉलेज का स्थापना किया 1791 पर, ठीक है, बनारस पे। तो इसके बाद हम देखेंगे पुलिस रिफॉर्म। पहले क्या होता था, पहले जमींदार के पास राइट था जो लॉ एंड ऑर्डर है इसको देखने का, ठीक है। तो जमींदार के पास तब लठियाल रहते थे, तो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने का काम था जमींदार के ऊपर। तो इन्होंने आके क्या किया, इन्होंने आके एक रे, रेगुलर पुलिस फोर्स का स्थापना किया, ठीक है। तो हर यहाँ पे थाना, हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक थाना बैठाया गया, ठीक है। तो थाना के अंदर रहेगा एक दारोगा जो कि एक इंडियन होगा, और दारोगा के अंदर बहुत सारा कांस्टेबल रहेगा, ठीक है। और दारोगा को कंट्रोल करने का काम किसके ऊपर रहेगा, दारोगा को कंट्रोल करने का काम रहेगा डिस्ट्रिक्ट जज के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे जॉन शोर, ठीक है। तो जॉन लॉर्ड कॉर्नवालिस के बाद गवर्नर जनरल के तौर पे नियुक्त किया गया जॉन शोर को। जॉन शोर का समयकाल था 1793 से लेकर के 1798 तक, ठीक है। तो जॉन शोर कौन थे, जॉन शोर थे वारेन हेस्टिंग्स के टाइम प्रिंसिपल रेवेन्यू एडवाइजर, और कॉर्नवालिस के टाइम जो भी रेवेन्यू रिफॉर्म आ रहे थे इनको इनके द्वारा सब तैयार किया जा रहा था, ठीक है। और जॉन शोर कंपनी का बहुत वफादार ऑफिशियल थे, ठीक है। और इनका इंटरेस्ट था कंपनी का सिर्फ और सिर्फ मुनाफा कमाने देना, कंपनी को सिर्फ मुनाफा कमाने देना, देना, यही सिर्फ जॉन शोर का इंटरेस्ट था, ठीक है। तो इनके समय काल में कुछ उतना कुछ इवेंटफुल कुछ घटना नहीं रहा था। तो इनका पॉलिसी था नॉन इंटरवेंशन पॉलिसी, ठीक है, मतलब कि मराठा, मैसूर किसी के ऊपर ये इंटरफेयर नहीं करते थे, ठीक है। तो एक यहाँ पे एक इवेंट हुआ था, तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने जो नर्दन सरकार है ये निजाम के पास से छीन लिया था। इसलिए क्या हुआ, इसलिए निजाम ने अपने कोर्ट पर जो फ्रेंच ऑफिसर है, फ्रेंच ऑफिसर को रखना स्टार्ट किया। फिर फ्रेंच ऑफिसर के द्वारा यहाँ पे ट्रेन किया जाता था जो निजाम की जो आर्मी है उनको, ठीक है। तो इनके दरबार से जो जो ब्रिटिश जो इन्फ्लुएंस था वो घट गया था, यहाँ पे फ्रेंच इन्फ्लुएंस स्टार्ट हो गया था निजाम के दरबार पे, ठीक है। और एक था यहाँ पे देखिए थर्ड कर्नाटिक वार, आपको हम कह रहे थे, तो थर्ड कर्नाटिक वार में क्या हुआ था, थर्ड कर्नाटिक वार में डिसाइड हुआ था आगे से कोई भी लड़ाई फ्रेंच ईस्ट, जो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी है वो नहीं लड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करते थे, इनडायरेक्टली मराठा, टीपू सुल्तान सबको सपोर्ट करते थे, ठीक है। तो इनके समय काल में क्या हुआ, इनके समय काल में जो मराठा, टीपू सुल्तान, इनके दरबार में जो फ्रेंच इन्फ्लुएंस है वो बढ़ गया था, जो ब्रिटिश इन्फ्लुएंस है वो कम हो गया था, ठीक है। Thank you.